नमस्ते दोस्तों नमस्षिवाय आज मैं फिर से आ गई हूं एक और रेसिपी के साथ तो आज मैंने बनाए हैं पकोड़े जो हरे वाले प्याज होते हैं उसके तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिए और अगर पसंद आए तो बाद में सब्सक्राइब कर देना और लाइक क होते हैं तो इसको पहले हम कैसे करेंगे कि इसका जो यह नीचे वाला जड़ है इसको पहले हम अलग कर लेते हैं और उसके बाद यह जो इसका लीफी पार्ट है जो ग्रीन वाला पार्ट इसको हम बिल्कूल जैसे कोई भी साग काटते है ना उस तरीके से काट देंगे दिखाते हूं मैं आपको इस तरीके से बड़ा सा बर्तन लेना है और उसमें काटना है यह अल्रेडी धूला हुआ है बट मैं काटने के पाद फिर से धूंगे इसको का यह मैंने ऐसे काट लिआ है पूरा Dragback को और और सग्ईा प्याज बहुते हैं गाओं में हरा प्याज ली सब बोलते हैं इसके बाद यह मैंने धनिया लिया है इसको भी मैं काट लूँगे रफली क्योंकि ये धनिया पत्ता से ना फ्लेवर बढ़ा अच्छा आता है और पकोड़े में अगर आप साबुत धनिया को थोड़ा सा क्रश करके डालो ना तो उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कभी फिर दिखाएंगे आपको अब य बात की अच्छा हम नीचे वाला पार्ट है ऎका इसको इस तरीके से क्लीन कर लेना है मतलब यह मिट्टी में था और अभी जीन है तो इसका है क्या खरेंगे कि निखाल देंगे कि तो यह दSi तरीके सिर कि एक दो लियर हमें निकाल देना है अब यह अंदर से एकदम साफ आ गया है तो इसको हम पतले पतले स्लाइस में इसको भी काट लेंगे और इसके डंठल को भी इस तरीके से काट लेंगे बस यह काटने में थोड़ी सी साउधानी रखनी पड़ेगी क्योंकि जो हरावला प्याज होता है वह बहुत फिसलता है तो अगर चॉपिंग बोड का यूज कोई नहीं करता है जैसे कि मैं तो हाथ कटने का डर रहता है तो स लिए इस तरीके से अब इसको दो देना है और और दो पनी चौर खरने पाने निचोड लेदा कि कैसे प्रस्छी मो डही हो, यह嫁 नकाल लिए अब यह बहुत बहुत बचा हुआ पानी था वो भी मैंने निकाल लिया है इस तरीके से अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से सूखे मसाले और फिर हम इसमें बेसन डालेंगे तो सबसे पहले मैंने लिया है नमक नमक स्वाद के हिसाब से होना चाहिए पकोडे में नमक ज्यादा अच्छा हो नहीं लगता है ठोड़ा कम हो चलेगा ज्यादा नहीं होना चाहिए उसके बाद मैंने लिया है थोड़ी सी हल्दी पाउडर एक चम्मच धनिया पाउडर और मैंने आधा चम्मच जीरा ऐसे साबूत ही डाल दिया है पाउडर खटम हो गया था तो और उसके बाद में लिया है थोड़ा साजमायन मतलब हाफ ती स्पून के करीब अजमायन लिया है यह अच्छा लगता है और दाइजेशन के लिए अच्छा रहता है और क्ल stark Just to do 5 के करीब काले पाउड़र oh और उसके बाद मैंने 5 sugar Smave ठतल इसाओ मिरच ली थी इसको कट कर लिया है आप यहां पे चाहिए तो ऑपड़ भी डाल सकते हैं आसको करते हैं तो इसलिए मैंने हरे मिरच ली थी 5 यार उसको कट कर लिया इसमें में और अब हम डालेंगे बेसन अच्छा बेसन एकी बार पूरा नहीं डालना है क्योंकि बेसन बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए सरफ इतना ही होना चाहिए जितने में यह जो प्याज है ना वो अच्छे से बाइंड हो जाए तो पानी भी नहीं डालना है अलग से और बेसन भी एकी बार पूरा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके मैश करते हुए डालना है तो देखिए कैसे मैं कर रही हूँ इससे अंदाजा लग जाता है कि कितना बेसन होना चाहिए बेसन बहुत जादा हो जाएगा तो भी पक पानी में इसको इस तरीके से मिक्स करना है देखिए एक बुंद भी बाहर से पानी नहीं डाला है हमने और धीरे-जीरे करके हमने बेसन डाला है इसमें जितना जरुवत था उसे इसाब से और आप यह देखिए कि इतना अच्छा सा मिक्षर बन गया है पकोड़े के लिए तो इसको हम करेंगे साइड में बहुत ही बढ़िया बन के मतलब त्यार हुआ था यह पकोड़ा सबको बड़ा पसंद आया था बच्चों को भी तो मैं तो यह रेक्वेस्ट करूंगी कि एक बार आप लोगे ठ्राय करो और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करन कटाही चड़ा दिया और थोड़ा समय डाला था पकोड़े का मिक्षिर है कि तो तेल जो है ना वो ना बहुत जादा गरम होना चैहिए ना एकदम ठंदा क्योंकि ना अगर बहुत ज़्यादा तेल गरम होगा तो जैसे पकॉड़ा डालेंगे तरन बाहर दाने रहेगा और देने के जरुवत नहीं है अपने आप शेप आ जाता है आप चाहें तो इस पून से भी उठा उठा के डाल सकते हैं के इस तरीके से पूरे कड़ाही में डाल दिया है तियल ना मीडियू होना चाहिए और इसको इसतरीके से में घुमा रहे हैं जो किनारे चिपा हुआ हकने दा लि Jia आशाया है मैं च्रण जाएगा और यह बहुत जादा गर कश्क्राइब होकाई तो एलोगा कम भी गर्ब नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा बेनी एक हिसाब से और मीडियम फ्लेम पे ही इसको हमें सेखना है देखिए मैंने पलट लिया है और अब कुछ-कुछ पकोड़े हैं जो आगे पीछे डले थे तो इसलिए उनको हम ऐसे सिंगल सिंगल करके देखते हुए पलट लेंगे क्योंकि छोटी-छोटे पकोड़े हैं तो सारे एक साथ पलट नहीं पाते तो इस तरीके से देखिए मैंने सब कर लिया था और यह जो है पकोड़ा अब आल्मोस्ट रेडी हो गया है चाहें तो इतने पर भी निकाल सकते हैं लेकिन थोड़ा सा और अगर सिख जाएगा तो अच्छा रहेगा तो देखिए यह जो पकोड़ा है हरे प्याज का लाल लाल बन के तयार है और बिल्कुल क्रंची बना था बहुत ही बढ़ियां बना था और सब बहुत पसंद आया था अब बाकी जो मिक्स्चर है उसको भी हम इसी तरीके से बाकी पकोड़े को भी तल लेंगे देखिए मैंने पूरे कडाही में डाल दिया है और इसको भी इसी तरीके से सेम तरीके से देखिए हो गया है यह चाय के साथ साम को बहुत अच्छा लगता है यह वाला पकॉड़ा और जेनरली जो हरा वाला है वो सर्दी में मिलता है तो इसलिए तो बनाना ही चाहिए इसको बाकी पकॉड़े को भी हमने निकाल लिया है और यह हमारा आज का पकॉड़ा जिसको हम हरी चट्नी धनीय की इतनी के साथ और हरे मिर्च जो भूनी हुई है उसके साथ साथ किया है तो वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज लाइक करें